सहीद के गाऊं में पोह्ण हविकास कारी की जूठी या क्या पहुँची मुक्तमंतरी का रियाल collectively में नहीं हुआ कोई विकास सहीद परिवारा और ग्रानिलों में रोष व्याप राप्त जानकारी के अनुसार मामला उत्तर प्रदेश के जिला मथूरा अंतरगत तैसील गोबर्दन की नैनूपटी के गाउन नगला कुटिया का है। यहां सहीद पुस्पेंदर सिंखे परिवारा और ग्रामीडों दोरा मुक्यमंतरी कार्याले और डियम साहब को लिखित रूप से ग्यापन दिया गया था कि गाउं में पेजल बिवस्ता कराई जाए और गाउं की गलियां और नालियां तथा रोड बनवाया जाए और सहीद गेट और सहीद इस्तल का विकास कराया जाए जब याग्यापन मुक्यमंतरी साहब तक पहुचा तो उपरोप्त कारियों की पूर्ती है तो संबंदित कार्याले को निर्देश दिये गए लेकिन कोई भी यदिकारी गाउं में ना तो विकास कार कराने और ना ही विकास कारियों की समिच्छा करने के लिए पहुचा ग्र के लिए कोई उचित विवस्ता नहीं है सहीद के घर का रास्ता खंडार के समान है जब मुक्यमंतरी कारियाले से सहीद परिवार के नाम लिखित पत्र सूचना है तो उसमें लिखा है कि सहीद के गाउं का पूर्ण विकास हो चुका है गाउं में चारों तरफ गली-गली मे इंटरलोकिंग है पेजल की उचित विवस्ता है तो इतना पढ़कर सहीद परिवार और गाउंवालों के पैरों तले जमीन खिसक गई आखिर कब गाहों में नालिया और इंटरलोकिंग की गई गाहों में कब पानी की विवस्ता की गई कब सहीद का गेट बन गया और कब सहीद इस्तल का विकास हो गया आखिर किसने या गलत और जूटी या क्या मुख्यमंत्री साथ को भेजी क्यों मुख्यमंत्री साथ को काग जी का रुआए में गुमराह किया गया है इन सब बातों को लेकर सहीद परिवार ग्रामिलों में खासा रोस ब्यापत है आने वाले समय में सहीध परिवार अपने ग्रام विकास और सहीध स्टल के विकास के लिए दुखी होकर आने वाले समय में अनी शिदकाले नंसन पर भी बैट सकता है सहीद के बुड़े माबाप सरकार से गुहार लगाते हैं कि उनके बेटे के बलिदान की कीमत तो सरकार नहीं चुका सकती कम से कम सहीद के गाओं का विकास करके सहीद के बलिदान का कुछ तो करादा कर सके अब देखना होगा कि किस अधिकारी के द्वारा या अख्या की गई जो निराधार असत है सहीद परिवारों ग्रामिनों को उमेद है कि सरकार उचित कारवाई करते हुई इन जूटे और ब्रश्टाचारी अधिकारियों के खिलाब कानूनी कारवाई करेगी और सहीद के गाउं और सहीद इस्तल का विकास करा पाएगी रिपोर्ट चौदरी बीरपाल सिंग आपका नाम? नावाव कौन सा गाउं है? खोटिया क्या समस्या है आपकी? खाचेगी, पानी की, खरंजाना की तो आपने किसी को अवगत नहीं कराया सहसन में? को कराया, कोई सुनाई ना करने को क्या कोई अधकारियां जांच के लिए आया? कोई नहीं आया तो आप क्या चाहते हैं? यह रस्ता सही आई जाए, पानी की विवस्ता आई जाए नाम? लुद्धू तो आपके गाउं में क्या सुब्धाएं हैं? पानी की सुब्धा कैसी है? और रास्ते? तो हमें जैसी जानकारी मिली है मुख्यमंत्री साहब को रिपोर्ट सौपी गई है कि गाउं में मीठा पानी है और गाउं में इंटरलोकिंग है क्या ये सही है या गलत? गलत कुछ भी नहीं है ये सहीद का परवार है कुछ भी नहीं है या कोई सुब्धा नहीं है आप क्या चाहती है? हम पानी चाहते हैं खंजरा चाहते हैं मुख्य मंतरी साब के यहां से लेचर आया है कि गउं में मीठा पानी है प्वी तो आप क्या चाहती है आप क्या सरकार से एक है यह तो क्या यह जूटी मुख्यमंत्री साथ को सौंभी गई है बिल्कुल यूंटी रपोर्ट देए और यह वह बापिस करो क्या नाम है आपका मेरा नाम देश सिंग है गाम नगला पुटिया है और विलोग बोवर्दन है चला मसरा से बोड़ा है अब हमारे बास एक लेटर आया है अब लेटर में सब काम की समित्या करेके दिखाई गई है कि सब काम हो चुका नहां कोई पीने का पानी है ना कोई बिजली खरण जाए मतलब सही जिस्तल पर तो बिजली उना लगी और गाम में कोई कार नहीं हुआ है तो आपने अबदक नहीं करा है और फिर से प्रिशासन को हमने अब डियम साब से और मुखमंत्रीजी से अनुद किया है कि हमारे बिकासकाज तुरंट किये जाए और अगर इस लेटर पर जाने तो इसकी इनुकारी कराई जाए क्यों क्या हम धूट नहीं बोलते सकत बात कहरें क्यों कि सरकार को यह काम तुरंट करना चाहिए और मुर्ती का भी अनावरन करना चाहिए और घेट बनना चाहिए कोई काम दकासका एक लेटमात्र काम नहीं हुआ है